अस्सलाम वालेकुम। I hope you all are fine. तो आज हम जी यूनिट नंबर नाइन की रिव्यू एक्सरसाइज करेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है और थैंक यू सो मच आप लोगों ने कहा कि ये रिव्यू एक्सरसाइज भी आप करें, क्योंकि मैं तो इस बार रिव्यू एक्सरसाइज करने के इरादे में नहीं थी। एक तो मैंने खुद की भी नहीं थी, लेकिन आप लोगों ने कमेंट किया और really thank I am really thankful to you. बहुत इंपॉर्टेंट है और मुझे बहुत कुछ सीखने को मिला इस एक्सरसाइज से। तो ये यूनिट नंबर नाइन है लीनियर इक्वेशन और आज हम इसकी एक्सरसाइज करते हैं। इससे पहले हम जी class three four five six six की जो कंटिन्यू है फाइव तक हम कंप्लीट कर चुके हैं मैथ। उसके आपको लिंक्स जो हैं डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। साथ साथ सोशल स्टडी और साइंस भी साथ साथ चल रही है। साइंस भी हम सिक्स तक कंप्लीट कर चुके हैं, सेवन हमारी चल रही है। उसके भी आपको प्लेलिस्ट मिली, मैंने बना दी है, वो भी आपको प्लेलिस्ट में आपको उसकी वीडियोस मिल जाएंगे। अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को क्लिक कर लें ताकि आपको टाइमली नोटिफिकेशन रिसीव हो सके। और Facebook page का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अगर आपको किसी किस्म की कोई क्यूरी है, क्वेश्चन है, आप मुझे इनबॉक्स करें या फिर आप वहाँ पे कमेंट करें या पोस्ट करें आप अपना क्वेश्चन, तो मैं कोशिश करूँगी कि मैं आपको वहाँ पे रिप्लाई दे सकूँ। बाकी अगर यहाँ पे जो आप कमेंट्स करते हैं यूट्यूब पे, मैं सारे पढ़ती हूँ और कोशिश करती हूँ कि मैं सबको रिप्लाई ज़रूर दूँ। तो आज ही रिव्यू एक्सरसाइज करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन है कि write the algebraic expression of the following. मतलब हमें एक सेंटेंस दिया गया है, उस सेंटेंस का हमें algebraic expression लिखनी है। जैसे sum of x and x and four, तो sum of x and four मतलब एक्स प्लस फोर, ये इसकी expression बन जाएगी, ठीक है। क्योंकि सम ऑफ एक्स इन्होंने खुद ही कहा है कि सम करना है एक्स है और फोर को, ठीक। सेकंड देखें, अ नंबर, कौन सा नंबर नहीं पता, उसके लिए हम वेरिएबल लेंगे एक्स, ठीक है, एक्स ले लें या वाई ले लें। Less than seven, less than का मतलब यहाँ पे अगर आप देखें तो हम लेस देन इस तरीके से, सॉरी इस तरीके से नहीं, इस तरीके से भी करते हैं, लेकिन यहाँ पे माइनस वाला हमें देखना है, तो लेस देन का कॉन्सेप्ट आएगा माइनस का। तो अ नंबर मतलब हमें नंबर नहीं पता क्या है, वो नंबर एक्स है और लेस देन सेवन यानी एक्स माइनस सेवन। थ्री को देखें, nine times a number x, nine times, times का जो मतलब है वो है मल्टीप्लिकेशन। मैंने इससे पहले आपको बताया था कि अगर आपको इन चीज़ों में मसला हो रहा है तो आप जो है क्लू वर्ड्स आप हर उसके याद कर लें, समझ लें, प्रैक्टिस करें, ये आपकी अंडरस्टैंडिंग क्लियर हो जाएगी। तो नाइन टाइम्स अ नंबर मतलब नाइन एक्स।
ठीक है, नाइन एक्स कह लें या नाइन मल्टीप्लाई एक्स कर लें। उसके बाद है five, sum of two number x and y, मतलब two numbers x and y इनको सम करना है, तो इसका जो बनेगा वो बनेगा एक्स प्लस वाई। अब इसका लास्ट देखें कि product of variable x with itself. तो क्वेश्चन नंबर सिक्स है product of variable x with itself. Product का मतलब है मल्टीप्लाई, और वेरिएबल कौन सा है, एक्स है विथ इटसेल्फ, मतलब एक्स जो है वो अपने आप के साथ मल्टीप्लाई कर रहा है, तो इसका होगा एक्स मल्टीप्लाई एक्स, ठीक है, या एक्स स्क्वायर आप इसको कह सकते हैं हम। लेकिन इसके बुक में जो आंसर है वो है एट एक्स है। मुझे नहीं समझ आ रहा इन्होंने एट एक्स कैसे किया है, तो प्लीज़ अगर आपको कहीं मुझे आपको लग रहा है कि मैंने गलत अंडरस्टैंड किया है तो प्लीज़ मुझे कमेंट में इस क्वेश्चन नंबर सिक्स के बारे में ज़रूर बताइएगा। अब आते हैं हम क्वेश्चन नंबर टू की तरफ। Write an equation for each of the following. अब हमें इक्वेशन लिखनी है। इक्वेशन का मतलब क्या है कि मतलब मल्टी उसकी इक्वल की साइन आएगी। अब क्वेश्चन है number one, a number x decrease by three is ten. A number is decrease by three is ten. इसका मतलब क्या होता है, इक्वल। ये देख लीजिए सब में इज इज है, तो इसका मतलब क्या है, ये इक्वल की बात करी इक्वेशन से। तो a number means x decrease by three, decrease का मतलब क्या होगा, माइनस, और ये आपने थ्री लिख लिया, इज टेन, ये आपकी इक्वेशन बन जाएगी। अगर आपको लग रहा है कि आपने इसको आप वेरीफाई करना चाहते हैं तो मैं आपको तरीका बता दूं। इसको हम सॉल्व करेंगे, हम x की वैल्यू मालूम करेंगे। x is equal to ten, ये माइनस का थ्री है, इधर जाकर किसका हो जाएगा प्लस थ्री, तो x is equal to x is equal to क्या हो गया थर्टीन, मतलब हमारे जो x की वैल्यू है वो क्या है थर्टीन है। अब आप क्या करेंगे, x की जगह पे आप थर्टीन पुट करेंगे, तो ये thirteen minus three equal to ten, तो देखें ये बराबर हो रहे हैं, ये टेन और ये टेन, इसका मतलब आपने सही किया है। ऐसे भी क्वेश्चन आ जाते हैं। क्वेश्चन टू है thrice a number y, thrice a number y increase by five is seventeen. Thrice a number मतलब थ्री मल्टीप्लाई वाई, यानी three y, thrice a number, उसके बाद क्या है थ्राइस अ नंबर वाई, वो हमने लिख लिया क्या, three y increase by five मतलब ये होगा प्लस फाइव, इंक्रीज का मतलब क्या है प्लस फाइव इज सेवनटीन, ये आपकी इक्वेशन बन गई। थ्री का देखिए आप, twice a number z more four is twenty, twice a number z, twice a number मतलब टू जेड, उसके बाद क्या है मोर, मोर का मतलब क्या होता है प्लस, उसके बाद क्या है फोर, फोर लिख लिया इज ट्वेंटी, ये इक्वेशन बनेगी। अब नेक्स्ट इस क्वेश्चन को आप थोड़ा सा तवज्जो से सुनिएगा।
Half of number m subtract from 7, मतलब ये नंबर इससे माइनस हो रहा है, ये नंबर इससे माइनस नहीं हो रहा, ये हाफ ऑफ नंबर एम जो है माइनस हो रहा है 7 से। तो इसको लिखने का तरीका भी हम उस तरीके से लिखेंगे कि जो 7 है वो, वो पहले लिखेंगे माइनस, अब हाफ ऑफ अ नंबर आप इसको इस तरीके भी लिख सकते हैं वन अपॉन टू एम, ठीक है, इक्वल टू 4, या आप इसको इस तरीके भी इस तरीके से भी लिख सकते हैं 7 minus m upon two equal to 4, ठीक है। तो ये इस तरीके से हो जाएगा। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर 5 की तरफ। क्वेश्चन नंबर 5 है कि sum of two consecutive even number is 16। अब ऐसे जो क्वेश्चन है ना, ये मैं इस पर एक अलग वीडियो बनाऊंगी जिसमें, अ, consecutive even numbers, consecutive odd number, इससे रिलेटेड जो कुछ क्वेश्चंस होते हैं वो मैं सॉल्व करवाऊंगी। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ऐसे क्वेश्चंस हर किसी जॉब में आते हैं। तो इसका एक फार्मूला होता है, वो आप याद रख लें, ठीक है। देखें, अगर आपने कॉन्सिक्यूटिव इवन नंबर बनाना है ना, तो उसका फार्मूला होगा x plus x plus two, ठीक है, प्लस एक्स प्लस, अ, इसका बनेगा एक्स प्लस 4, ठीक है, ये आप ऐड करते जाएंगे और उसके बाद होगा एक्स प्लस 6। ये अब अगर क्वेश्चन में आता है जैसे इन्होंने कहा है कि sum of two consecutive number, तो आप ये वाला लेंगे। अगर कह रहे हैं sum of 3 consecutive number, तो ये 3 लेंगे। Sum of 4 consecutive even number, तो ये लेंगे। इस तरीके से सेम ओड का भी होगा। ओड का थोड़ा फार्मूला चेंज है, वो मैं एक अलग वीडियोस पे बनाऊंगी, तो उस पर आपको मैं बताऊंगी क्वेश्चंस वगैरह, ताकि आपको उसकी अच्छी प्रॉपर अंडरस्टैंडिंग हो जाए, ठीक है। तो क्वेश्चन है कि sum of two consecutive even number is 16। अब हमने देख लिया, दो कह रहे हैं ना, sum of two consecutive number, मतलब x plus, um, x plus x plus two equal to, equal to क्या है, इक्वल टू है 16। इसको मैं सॉल्व करूँ तो ये जाएगा two x plus two is equal to 16, ये हमारी expression बनेगी। अब बुक में इन्होंने 2 की जगह 4 दिया है, बुक में जो है two x plus four is equal to 16। Please मुझे बताइएगा कि मैं गलत तो नहीं हूँ, बुक में ये आंसर है और मेरा, मेरे हिसाब से ये आंसर है, तो प्लीज़ इसको आप भी चेक कीजिएगा और मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अब आते हैं हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर 6 है कि आफ्टर 8 इयर्स, मतलब 8 साल बाद, I will be thrice as old as I am now, मतलब मैं 3 गुना, मतलब क्या हो जाऊंगी, मेरी उम्र बढ़ जाएगी, अब जितनी हूँ इस उम्र से 3 गुना में बढ़ जाऊंगी, थ्राइस है ना तो 3 गुना। अब इसकी एज क्या है, अब इसकी एज हमें नहीं पता तो हम उसको कंसीडर करेंगे एक्स, ठीक है। अब पता होगा होता कि ये जी दो, अब इसकी 2 साल उम्र है तो हम उस 2 के हम 3 गुना कर लेते तो हमें पता चलता कि क्या है। तो इसकी एज क्या है, अ, नाउ हमें नहीं पता तो एक्स है। अब एज आफ्टर, अ, आफ्टर एट ईयर्स, आठ साल बाद, तो वो क्या हो जाएगा, एक्स प्लस एट, ठीक है। अब आगे कह रही है थ्राइस एज ओल्ड, ये इसकी अब की एज है, ओ उस वक्त होगी जब आठ साल बाद, ठीक है। अब उसमें वो थ्राइस भी ऐड करें तो तीन इस, इसमें इसमें हम ऐड करेंगे, इसका जो होगा एक्स प्लस एट, ठीक है, और इक्वल टू थ्री एक्स, ये इसकी बनेगी, ठीक है। एक्स इसकी क्या है, एक्स अब की उम्र है, उसमें आठ साल हो जाए ये, तो ये इसकी बन जाएगी, क्योंकि थ्राइस है मतलब तीन गुना हम इसको बढ़ा रहे हैं, तो ये इसकी आठ साल बाद होगी और ये इसकी हम जो बना रहे हैं आफ्टर एट ईयर इस तरीके से, ठीक है। तो इस ऐसे क्वेश्चंस एज वाले मैं करवाऊंगी, इस पर भी मैं वीडियो बनाऊंगी, थोड़ा सा बस सब्र के साथ रहें, बहुत हेक्टिक स्केजुअल है, बहुत ज़्यादा, ठीक है। आते हैं अब क्वेश्चन नंबर थ्री। क्वेश्चन थ्री में नहीं करवा रही, ये बहुत इजी है, ये आप कर लीजिएगा, क्वेश्चन आपने सॉल्व करनी है सिर्फ। क्वेश्चन नंबर फोर है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि a pole x metre long is broken two parts, ठीक है। एक पोल है और उसको हमने दो हिस्सों में तकसीम किया है, उसका जो एक पार्ट है वो थ्री मीटर लॉन्ग है एंड दूसरा जो पार्ट है वो two x minus seventeen metre long है। तो आपने ओरिजिनल लेंथ बतानी है पोल की। अब देखें ये वाला पार्ट और ये वाला पार्ट, ये एक पार्ट है दूसरा, इन जब दोनों को मिलाएंगे हम तो हमारे पास क्या आ जाएगी, ओरिजिनल लेंथ आ जाएगी। ओरिजिनल लेंथ क्या है हमें नहीं पता, हम इसको कंसीडर करेंगे एक्स। तो ओरिजिनल अब एक पार्ट क्या है थ्री है और दूसरा पार्ट क्या है, इन्होंने खुद बताया, दूसरा part two x minus seventeen, two x minus seventeen, और ये किसके बराबर है एक्स के, क्योंकि ओरिजिनल लेंथ हमें नहीं पता, वो ही मालूम करनी है। तो three plus two x minus seventeen equal to x, ठीक है। अब हम इसको कर लेते हैं, सेवनटीन में से थ्री माइनस किया तो ये माइनस का फोर्टीन और ये प्लस का टू एक्स है तो इस तरफ हम भेज देंगे इसको, तो ये माइनस का टू एक्स हो जाएगा। तो minus fourteen equal to x, लेकिन माइनस का एक्स, तो ये माइनस माइनस ख़त्म हो गया, मतलब x is equal to fourteen. Original जो लेंथ थी पोल की वो थी फोर्टीन। अब आप अपने आंसर को वेरीफाई भी कर सकते हैं, ठीक है। मैं दोबारा इस इक्वेशन को लिख रही हूँ, three plus two x minus seventeen equal to x. अब हमें एक्स क्या मिली थी, एक्स मिली थी फोर्टीन। अब मैं इस इक्वेशन में एक्स की वैल्यू पुट करके इस पूरे को मैं सॉल्व करूं तो आंसर शुड बी फोर्टीन। करके देखें, three plus two multiply fourteen minus seventeen, ठीक है। थ्री प्लस फोर्टीन को मैं टू टाइम मल्टीप्लाई, टू के साथ मल्टीप्लाई करूँगी, तो टू के साथ मल्टीप्लाई करूँगी तो यह आ जाएगा twenty eight minus seventeen equal to fourteen.
अब ट्वेंटी एट में मैं थ्री ऐड करूँगी तो या फिर हम पहले इसको कर लेते हैं, ठीक है। ट्वेंटी एट में से सेवनटीन में माइनस करूँगी तो वो हमारा बनेगा, बचेगा इलेवन इक्वल टू फोर्टीन, और इलेवन में थ्री ऐड करूँगी तो फोर्टीन आएगा, मतलब फोर्टीन इक्वल टू फोर्टीन। इसका मतलब जो हमने एक्स की वैल्यू मालूम की थी वो बिल्कुल सही मालूम की थी, तो ये इसका आंसर इस तरीके से आएगा। अब आते हैं क्वेश्चन फाइव की तरफ। If a number is tripled and the result is increased by five, we get forty four, find the number. If a number, अब नंबर क्या हमें नहीं पता तो उसको हम कंसिडर करेंगे एक्स के साथ, ठीक है। और उस नंबर को क्या करें, ट्रिपल्ड मतलब थ्री के साथ मल्टीप्लाई करेंगे। उसके बाद करें रिजल्ट इज इंक्रीज, ठीक है। अब इंक्रीज हो रहा है मतलब प्लस फाइव आएगा इसमें, प्लस फाइव और इक्वल हमें क्या मिला, गेट फोर्टी फोर। इसको सेम तरीके से आप सॉल्व करें, थ्री एक्स वहीं रहेगा, फोर्टी फोर ये प्लस का फाइव है, इस तरफ माइनस का फाइव हो जाएगा, x is equal to I guess ये थर्टी नाइन बचेगा, ठीक है। हाँ, और इसको हम थ्री के साथ डिवाइड करेंगे, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री थ्री ज़ा नाइन, तो x is equal to thirteen हमारे पास आंसर आ गया, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर सिक्स देखें, twice a number added to half of itself. Twice a number, ठीक है, added to half of its equal twenty, find the number. अब half of number, twice a number sorry means two x, उसके बाद क्या कह रहा है, एडेड, एडेड मतलब plus, to half of its equal, half of itself, half of itself मतलब उस नंबर का half, x upon two equal to twenty. अब देखिए इसको सॉल्व करने के लिए हम एलसीएम निकालेंगे। यहाँ पे वन है, टू की टेबल में वन टू टाइम और टू को फोर टू के साथ मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर एक्स हो जाएगा और ये हो जाएगा आपका एक्स, ठीक है, x is equal to twenty. Four x में एक्स एक एक्स हम प्लस करेंगे तो five x upon two is equal to twenty, ठीक है। और ये था five x upon two equal to twenty, ये टू यहाँ पे मल्टीप्लाई कर रहा है, वहाँ यहाँ डिवाइड कर रहा है, वहाँ जाकर मल्टीप्लाई करेगा, twenty multiply two, five x is equal to forty, और फाइव जो एक्स के साथ मल्टीप्लाई कर रहा है वहाँ जाकर डिवाइड करेगा तो forty upon five, five one the five, five eight ज़ा फोर्टी, तो एक्स इज इक्वल टू हमारे पास क्या आया, एट आया। तो इसका आंसर क्या हुआ, मतलब वो नंबर कौन सा था, वो नंबर था एट, ठीक है। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेवन है कि thrice a number decrease by five, ठीक है। थ्राइस अ नंबर मतलब मैं expression यहाँ पे बना देती हूँ, आप इसको खुद सॉल्व कीजिएगा। थ्री एक्स, ठीक है, नंबर डिक्रीज बाय फाइव मतलब माइनस फाइव, ठीक है, Exceeds a number by exceeds a number by ठीक है बाय अ यूनिट मतलब वो इक्वल होगा क्योंकि by exceed the number by unit मतलब one plus five by unit मतलब क्या हो जाएगा? वो आपका बनेगा वन ठीक है? अच्छा इसकी जो है मैं गलत कर रही हूँ, इसको मैं दोबारा इसको करती हूँ यहाँ पे, ठीक है? अब है जी थ्राइस अ नंबर मतलब थ्री एक्स ठीक है? डिक्रीज बाय फाइव मतलब minus five exceeds the number mean equal number क्या है? एक्स है, ठीक है? Exceed the number by a unit exceed the number मतलब एक्सीज का मतलब होगा प्लस और बाय अ यूनिट मतलब वन तो ये आपकी एक expression बनेगी। जब आप इसको सॉल्व करोगे तो जो x की वैल्यू आएगी वो आएगी थ्री आएगी। आप सॉल्व करके देखिएगा, ठीक है। अब आते हैं हम क्वेश्चन नंबर एट की तरफ। क्वेश्चन नंबर एट है कि the sum of two consecutive even integer is thirty four, find the smallest of them. अब हमने पहले भी डिस्कस किया कि x plus x plus two ये फार्मूला बनेगा, क्योंकि यहाँ पे इन्होंने कहा है sum of two consecutive even number even integers, तो ये बनेगा x plus x plus two और ये इक्वल किसके बनेगा थर्टी फोर। अब इसको मैं सॉल्व करूँ, x plus x plus two is equal to thirty four, two x और ये टू इस तरफ चला जाएगा, माइनस का हो जाएगा minus two, two x is equal to thirty two में से टू गया तो थर्टी फोर में से टू गया तो थर्टी टू बचेगा, ठीक है। और x is equal to ये टू यहाँ पे मल्टीप्लाई करा है, यहाँ जाकर डिवाइड करेगा थर्टी टू अपॉन टू, तो ये बनेगा आपका टू वन ज़ा टू और ये आपका बनेगा मतलब x जो है वो सिक्सटीन है। स्मॉलेस्ट वैल्यू x की क्या है सिक्सटीन है। फिर जो नेक्स्ट बनेगा सिक्सटीन में आप टू ऐड करोगे तो एट अट्ठारह आपका बन जाएगा और फिर इन दोनों को जब आप ऐड करोगे तो थर्टी फोर आ जाएगा, ठीक है। अच्छा, एक ऐसे ही क्वेश्चन आ सकता था हमारे पास के कि sum of thrice consecutive even number equal to seventy two, तो आप इसको देखिएगा कि क्या आ रहा है। मैं ये आपको मैं होमवर्क दे रही हूँ, ठीक है, कि x या यहाँ पे मैं लिख रही हूँ सम ऑफ, यहाँ पे आप करेंगे सम ऑफ थ्राइस या three, sum of three consecutive even numbers is seventy two. तो मुझे इसका बताइएगा आंसर क्या आ रहा है आप लोगों का, ठीक है जी। आंसर मैं आपको बता देती हूँ, आंसर आपका आना चाहिए उस तीन नंबर आपने बताने, वो तीन नंबर कौन से होंगे। एक होगा twenty two, twenty four, twenty six. मुझे बताइएगा कि आपके भी यही आ रहे हैं तो प्लीज़ मुझे बताइएगा। मैं रिपीट कर रही हूँ क्वेश्चन जो आपको मैं दे रही हूँ।
The three the sum of three consecutive even number is seventy two. Find जो वो तीन नंबर्स हैं वो आपने बताने हैं कि वो कौन से नंबर हैं जो आपस में सम हुए जो आ रहे हैं थर्टी फोर। तो मैंने नंबर तो वैसे बता दिए ट्वेंटी टू, वो नंबर सेवेंटी टू, तो आपने वो नंबर मैं बता रही हूँ कौन से हैं, वो हैं twenty two, twenty four, twenty six. तो आप बताना ये कैसे सॉल्व हो रहा है, ठीक है। आप, आप, आपने भी सॉल्व करके देखा आ गया है तो मुझे यस में बताइएगा, अगर नहीं मैं इस पर ज़रूर वीडियो एक बनाऊंगी। तो उम्मीद, उम्मीद है आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी है लाइक करें, कमेंट करें, दूसरों के साथ ज़रूर शेयर करें। मुझे अपनी दुआओं में याद रखें। अब हाज़िर होंगी मैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।